हेलो फ्रेंड्स, यह video CA inter FM and eco students के लिए है, चाहे वो मेरे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं या नहीं हैं। FM ECO में देखा गया है कि कुछ फॉर्मूलेज हैं जो बच्चे एग्जाम हॉल में भूल जाते हैं, रिटेन नहीं कर पाते और इसके कारण उनका पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो मैंने FM ECO का चालीसा बनाया है जिसमें सारे फॉर्मूलेज एक जगह आपको मिलेंगे। आप अपना जैसे प्रिपरेशन कर रहे हैं वैसे करें, प्लस आप ये बुकलेट जरूर देख ले, बहुत ही कम पेजेस का ये बुकलेट है, आपको बहुत फायदा मिलेगा। इको के जितने भी फॉर्मूलेज हैं और FM के जितने भी फॉर्मूलेज हैं वो सारे मैंने एक जगह कर दिए हैं, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल आप देख सकते हैं, कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर में, लीवरेज चैप्टर में, हालांकि आप ये सब रिटेन कर चुके होंगे लेकिन लास्ट मोमेंट में आप सब कुछ भूल जाते हैं, ठीक है, और फिर गलत कर देते हैं और एक फॉर्मूला गलत होने से आपका बहुत ज़्यादा मार्क्स डिडक्ट हो जाता है और हो सकता है आपका ग्रुप भी क्लियर नहीं हो सके, एग्जाम भी क्लियर नहीं हो सके। EBIT, EPS, indifference, capital structure, ratio analysis के सारे फॉर्मूले सारे अच्छे से जो भी अप टू डेट और जो रेलेवेंट फॉर्मूलेज हैं वही मैंने दिए हैं, जिससे आप टू द पॉइंट एग्जाम में लिखेंगे और अपना आंसर आप निकाल सकते हैं। चाहे वो रेशियो एनालिसिस क्यों ना हो, चाहे वो वर्किंग कैपिटल चैप्टर क्यों ना हो, डेटर मैनेजमेंट चैप्टर क्यों ना हो, डिविडेंड चैप्टर क्यों ना हो, कैपिटल बजटिंग जैसा चैप्टर जिसमें बहुत सारे फॉर्मूलेज हैं वो क्यों ना हो, ये सारे आपको एक जगह मिल जाएंगे जिससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो प्लीज़ आप ये जरूर देखिएगा। और FM का भी चालीसा है और इको का भी चालीसा है, जिसमें इको में आपको जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिकल रिलेटेड क्वेश्चंस के जो फॉर्मूलेज हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं credit multiplier one upon required reserve ratio, बस छोटा सा एक फॉर्मूला याद रखना है, दो नंबर आपको मिल जाएंगे। रिक्वायर्ड रिजर्व रेशियो दिया रहेगा, आपको क्रेडिट मल्टीप्लायर निकालने बोलेगा, credit multiplier is equals to one upon required reserve ratio. और भी बहुत सारे फॉर्मूलेज हैं जो कि आपको करना है। APS, average propensity to save, total saving upon total income, APC, MPC, ये सब आपको पता होगा, बट एक जगह मिलना बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए, एग्जाम के टाइम बहुत अच्छा रिवीजन होगा। प्लीज आप इन दोनों बुकलेट को लीजिएगा, मैंने ग्रुप में अपलोड किया हुआ है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको बहुत फायदा मिलेगा। अगर आप 90% अबव लाने का सोच रहे हैं तो आपको ये सब चीज़ें करनी होगी और आपको बहुत अच्छा लगेगा। जरूर मैं आपके फीडबैक का भी इंतजार करूंगा। बी पॉजिटिव और गिव योर बेस्ट, बिकॉज याद रखिएगा फोकस आपको लूज नहीं करना है, फोकस बनाए रखना है। यू आर द बेस्ट. आप ये लाइन, पांच लाइन जरूर अपने पास रखेंगे। I am the best, I can do it, God is always with me, I am a winner, today is my day. आप देखिएगा आप जितनी भी नेगेटिविटी वो दूर हो जाएंगे और आप अपनी मंजिल को पा लेंगे। Thank you so much friends. The future of the world is in my classroom today. आप देख रहे हैं, आप ही इंडिया के, वर्ल्ड के फ्यूचर हैं। अच्छे से एग्जाम दीजिए, घबराइए मत, 100% मार्क्स का टारगेट कीजिए और ये जो नोट्स मैं आपको बता रहा हूँ वो प्लीज़ डाउनलोड कर लीजिएगा और आपके फीडबैक का मैं इंतजार करूंगा। Thank you so much.